Hello my dear friends, Ratan Tata ji के बारे में आज मैं आप लोगों को तीन स्टोरी शेयर करूंगा, जिससे ये पता चलेगा कि वो किस लेवल के इंसान थे और उन स्टोरीज से हम लोग क्या क्या सीख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं सबसे पहली स्टोरी। You know, एक बार इंस्टाग्राम पे रतन टाटा का वन मिलियन फॉलोअर हो गया। तो रतन टाटा खुद आए इंस्टाग्राम पे और लोगों को धन्यवाद दिया, लोगों को thank you बोला। तो एक लड़की ने कमेंट किया कि कॉन्ग्रेचुलेशंस छोटू। छोटू? लोगों ने बोला कि अबे देख कौन है वो, रतन टाटा है वो, और उनको तुम छोटू बोल रहे हो। तो लोगों ने कमेंट्स में उस लड़की को खूब ट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। जब ट्रोलिंग खूब ज़्यादा बढ़ गई तो रतन टाटा जी खुद आए और उसने ये कमेंट किया कि देखिए, हम सब लोगों के अंदर भी बच्चा होता है और प्लीज़ इस लेडी को कोई तंग ना करे। जब टाटा जी ने ये कमेंट किया तो लोग और उस लड़की पे चढ़ गए कि अबे देखो कैसा इंसान है और तुम उसको छोटू बोल रहे हो। तो लास्ट में तंग आकर के उस लेडी ने अपना कमेंट ही डिलीट कर दिया। तो ये रिस्पेक्ट और ये लेवल है टाटा जी का। दूसरी स्टोरी, एक बार रतन टाटा जी गाड़ी में और भी बहुत बड़े बड़े एग्जीक्यूटिव्स के साथ बैठ करके कहीं जा रहे थे। तो बीच रास्ते में उनकी गाड़ी का टायर पंचर हो गया। तो सारे लोग गाड़ी से उतरे और कोई चाय की टपरी पे, कोई चाय पीने लग रहे हैं, कोई आराम कर रहे हैं, कोई टहल रहे हैं, कोई सुट्टा मार रहे हैं। तो लोगों ने नोटिस किया कि रतन टाटा कहाँ गए, अरे टाटा जी कहाँ गए, कहीं वो वॉशरूम तो नहीं गए, कहीं वो टहलने के लिए तो नहीं चले गए। तो लोगों ने देखा कि रतन टाटा जी अपने शर्ट के स्लीव्स को लपेट करके, अपने टाई को पीछे करके और टायर पंक्चर करने वाले के साथ में लगे हुए हैं उसके मदद करने में। तो लोगों ने आके बोला कि सर आप यूँ क्यों कर रहे हैं, आप तो रतन टाटा हैं, आप छोड़िए, आप ये सब क्यों कर रहे हैं। तो रतन टाटा बोले कि अगर उस टायर को पंचर को ठीक करने में पंद्रह मिनट लगता है, अगर मैं उसकी हेल्प कर दूं तो हो सकता है वो साढ़े सात मिनट में हो जाए और मेरे लिए साढ़े सात मिनट वक्त बच जाएगा और मेरे लिए वक्त बहुत कीमती है। क्या गज़ब की स्टोरी है दोस्तों। और तीसरी स्टोरी, और ये one of the favourite stories में से एक है कि एक बार ब्रिटेन के प्रिंस चार्ल्स ने रतन टाटा को अवार्ड करने के लिए सोचा कि उनकी फिलांथ्रोपी के लिए उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दे दें। तो रतन टाटा को कॉल किया और अवार्ड से अवार्ड के दिन रतन टाटा ने कॉल करके बताया कि वो नहीं आ सकते। क्यों? क्योंकि उनके जो दो डॉग्स हैं, टैंगो और टीटू, उनमें से एक की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है और वो नहीं आ सकते। तो लोगों ने उनके जो मैनेजर है वो बोले कि सर ब्रिटेन के प्रिंस चार्ल्स ने बोला है सर। तो रतन टाटा बोले कि मैं नहीं आ सकता। तो जब ये बात प्रिंस चार्ल्स को पता चली तो उसने भी बोला कि that's the man, that's Ratan Tata, मतलब कि ये है रतन टाटा। और इसी वजह से टाटा जो हाउस है वो आज तक टिका हुआ है और आज तक बना हुआ है। और ये घटना 2018 की है। तो आप लोगों को ये स्टोरीज़ कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और आप लोगों ने इन स्टोरीज़ से क्या-क्या सीखा ये भी बताएं।
बहुत ही दुख की बात है कि रतन टाटा आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी स्टोरीज़, उनके आइडियाज़, उनके लेसन्स हम लोगों को हमेशा इंस्पायर करते रहेंगे। Well, this is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.